हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Shoe N Dumbbell में हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में मेरा जो 21 डेज 21 किलोमीटर चैलेंज का जो जर्नी है उसके बारे में आप लोगों को मैं जानकारी देने के लिए चाह रहा हूं। तो वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं आप लोगों को अपने बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दूं कि मेरा नाम वीरेंद्र कुमार है, मैं बोकारो झारखंड से हूं। आज से 18 महीना मोटा मोटी पहले यानी जुलाई 2022 में मैं अपना रनिंग जर्नी स्टार्ट किया था मैराथन को दिमाग में रख करके, और वहां से लेकर के अभी तक, अब जुलाई मंथ आएगा तो दो साल हो जाएगा। और जब मैं रनिंग अपना स्टार्ट किया था उस समय मैं काफी अनहेल्दी था, 75 केजी मेरा वेट था उस समय, और आज मैं 55 केजी का हूं। और मैं अब अपना 10 किलोमीटर को 41 42 मिनट में कंप्लीट कर लेता हूं। हाफ मैराथन का का डिस्टेंस मैं अभी कोलकाता पुलिस का दौड़ करके आया हूं वन आवर थर्टी टू मिनट में। अब मैं आप लोगों को इस वीडियो में अब 21 डेज 21 किलोमीटर चैलेंज में मुझे क्या-क्या प्रॉब्लम आई, मैंने क्या-क्या चीज को सीखा, इस चैलेंज के दौरान में मैंने किन-किन चीजों को ध्यान में रखा, क्या डाइट इस्तेमाल किया, क्या रिकवरी के लिए मैंने क्या चीज लिया, मैं आपको हर एक चीज बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखिए, मैं आप लोगों को का डाउट को, को क्लियर कर दूंगा। और इस वीडियो को सिर्फ आप मेरा वीडियो देख करके कि मेरा चैलेंज 21 दिन 21 किलोमीटर ऐसे मत देखिए, इसे एक इस तरह से देखिए कि कोई एक लड़का Long running कर, करना चाहता है लंबे समय के लिए। अब वो long running, long run, long distance अलग अलग एथलीट के लिए, अलग अलग पर्सन के, के लिए अलग हो सकता है। किसी के लिए डेली पांच किलोमीटर दौड़ना बड़ी बात हो सकती है, किसी के लिए दस किलोमीटर, किसी के लिए हाफ मैराथन का डिस्टेंस, तो किसी के लिए फुल मैराथन का डिस्टेंस। अब सवाल आता है कि मैंने ये 21 किलोमीटर का डिस्टेंस को क्यों चूज किया। तो इसको चूज करने के पीछे सबसे बड़ा कारण है कि मुझे बहुत से लड़कों ने ये मैसेज करके, फोन करके ये सवाल पूछा था कि सर जी क्या हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस को रेगुलर दौड़ सकते हैं, और लॉन्ग रन अगर हम लोग रेगुलर दौड़ते हैं तो हम लोग को क्या-क्या प्रॉब्लम आता है। तो उस समय मेरे पास इस सवाल का जवाब नहीं था, तो मैं इसे अपने ऊपर टेस्ट ट्राई करके मैं बताना चाह रहा था, क्योंकि मेरे इस चैनल का यही यूएसपी है कि मैं खुद जो टेस्ट ट्राई करता हूं, मैं खुद जो इस्तेमाल करता हूं, उसी चीज को मैं बताता हूं। तो अब यह सवाल आएगा कि आखिर 21 दिन ही क्यों?
या 21 किलोमीटर ही क्यों, इससे भी छोटा या बड़ा कर सकते थे। तो देखिए, इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि मैं अभी फिलहाल 10 किलोमीटर का डिस्टेंस दौड़ता हूं। अब मुझे हाफ मैराथन में स्विच करना था और अभी मैं अपना कोलकाता पुलिस का इवेंट को दौड़ करके आया, तो मेरा दिमाग में था कि मुझे अपना हाफ मैराथन पे स्विच करना है और उसका टाइम को इंप्रूव करना है, तो मैंने हाफ मैराथन का डिस्टेंस को चूज किया। अब दूसरा सवाल इसी में आएगा कि आखिर 21 दिन ही क्यों? तो इसके पीछे सबसे बड़ा साइंटिफिक लॉजिक मैं बता देता हूं कि साइंस, अकॉर्डिंग टू साइंस, किसी भी चीज को अगर हम लोग 21 दिन तक करते हैं तो वो हम लोग का हैबिट बन जाता है। आप कोई भी, भी काम करोगे, लगातार 21 दिन करते हो तो वो आपका हैबिट हो जाएगा। तो इसलिए मैंने 21 दिन को चुना। इसके पीछे दूसरा कारण और है कि 21 नंबर, 21 नंबर एक लकी नंबर है। हम लोग का हिंदू धर्म में आप देखोगे तो ऑड नंबर को लकी माना जाता है। जैसे हम लोग किसी को दान दक्षिणा भी देते हैं तो ग्यारह रुपया, इक्कीस रुपया, इक्यावन रुपया, एक सौ एक रुपया ऐसे करके देते हैं। इसके अलावा 21 किलोमीटर 21 दिन, 21 डेज 21 किलोमीटर सुनने में भी काफी अच्छा लग रहा था, तो इसलिए मैंने इसको चूज किया। इसके अलावा मैं अपना VO2 max को बढ़ाना चाह रहा था। जब मैं स्टार्ट किया था रनिंग तो उसमें मेरा VO2 max 54 था और अभी एंड में मेरा VO2 max 56 है, तो मैं दो पॉइंट अपना VO2 max को भी इंक्रीज किया हूं। इसके अलावा मेंटल टफनेस, मैं मेंटली अपने आप को फिट करना चाह रहा था। मैराथन में फिजिकल फिटनेस के साथ साथ मेंटल फिटनेस भी बहुत जरूरी है। अगर आप मेंटली फिट नहीं हो तो आप मैराथन का डिस्टेंस को कवर नहीं कर पाओगे। तो मुझे अपना इसको भी ठीक करना था। तो इतना सारा बात को लेकर के मैं अपना जर्नी को स्टार्ट किया, ये चैलेंज को एक्सेप्ट किया। और मैं जिन लोगों को भी ट्रेनिंग देता हूं, Online training देता हूं, उन सबको मैं इसी तरह से गाइड करता हूं और उनको एकदम फैक्ट चीज बताता हूं जो मैं खुद पे टेस्ट ट्राई करता हूं। तो मुझे ये चीज बताना था उन लड़कों को कि क्या क्या, क्या समस्या आएगी, क्या क्या चीज का सावधानी बरतना है ताकि आप लॉन्ग डिस्टेंस आराम से कर पाओ बिना किसी परेशानी की। अब आएगा, मैं आपको दिखा देता हूं, ये मैं घर में अपना daily basis में ग्राफ बनाता था। अब ये मैं लगातार 21 दिन दौड़ा, 21 किलोमीटर, और सबसे जो हाईएस्ट पिक पॉइंट जो मेरा गया है वो गया है दो घंटा 19 मिनट 14 सेकेंड। यानी कि मैं दो घंटा 20 मिनट के अंदर में अपना ये 21 किलोमीटर का डिस्टेंस को डेली खत्म कर दिया हूं। और मैं इसे मॉर्निंग में दौड़ने के लिए जाता था, सिर्फ एक ही टाइम में दौड़ा हूं, सुबह का टाइम पर। मैं झारखंड से हूं, यहां पे काफी ठंडा था, मैंने अलग-अलग मौसम में भी रन किया है, बहुत खराब मौसम में भी रन किया है। ऐसा था कि विजिबिलिटी भी ना के बराबर थी, तब भी मैं गया हूं। मैं नॉर्मली सिंगलेट वगैरह में दौड़ता हूं, पर इतना ठंडा था कि मैं मुझे टाइट वगैरह पहन के भी दौड़ना पड़ा है। तो अब मैं आप लोगों को इस चैलेंज के दौरान में क्या क्या समस्याएँ आई हैं उनके बारे में आप लोगों को जानकारी दूँगा। पर यह वीडियो अभी मैं बताने जाऊँगा कि क्या क्या परेशानी आई क्या क्या चीजों को इस्तेमाल किया, तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कि इसे एपिसोड वाइज बना दूँ। तो आप इसे एपिसोड वन मान लो, आगे चलकर मैं एपिसोड टू थ्री ऐसे करके बाकी सब चीजों को बता दूँगा। और आप लोग एक चीज बता देता हूँ कि मैं पूरा जर्नी को शॉर्ट्स वीडियो के माध्यम से पूरा बताया हूँ और उसमें डेली एक रनिंग टिप भी दिया हूँ। और आप लोग ने उस शॉर्ट्स को काफी पसंद किया और मुझे काफी सपोर्ट किया और ये चैनल भी 4000 प्लस सब्सक्राइबर भी गेन हो गया है। तो इसी तरह से आप मुझे सपोर्ट करते रहें। मैं आने वाला समय में पूरा अच्छी तरीके से आप लोगों को एक एक चीज बताऊँगा कि आखिर मैंने रिकवरी के लिए क्या क्या चीज का इस्तेमाल किया, क्या क्या एक्सरसाइज को ऐड किया, ताकि मुझे बिना किसी इंजुरी का कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। मैं इक्कीस दिन पूरा कंप्लीट किया हूँ, अभी भी आराम से आपके सामने बैठ करके बात कर रहा हूँ, मुझे कोई तरह का दिक्कत कुछ भी नहीं हुआ। तो मैं हर एक चीज आपको बताऊँगा। तो आप लोग एक काम कीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को बजा लीजिए कि जैसे मैं ये नेक्स्ट एपिसोड लाऊँगा आपको तुरंत मिल जाएगा। तो ठीक है, और साथ में आप लोगों का माइंड में अभी जो जो सवाल आएगा वो वो कमेंट करके मुझे बताइएगा, तो उस चीज को भी मैं नेक्स्ट एपिसोड में उस सब चीज को बताने का प्रयास करूँगा। तो ठीक है, मिलते हैं एपिसोड टू में।